दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो हमारा मल्टीमीटर होता है इसी से ही हमारा एम सी पी सी बी या फिर डी ओ बी, इसमें हमारा जो पीला कलर का छोटे छोटे लाइट दिया जाता है इनको कैसे चेक कर सकते हैं। दोस्तों ये जो छोटे छोटे लाइट होते हैं इनको एस एम डी लाइट बोला जाता है और बाकी इसको आप मल्टीमीटर से चेक कर सकते हो कि ये एस एम डी लाइट ख़राब है या फिर सही है। तो दोस्तों इसको चेक करने के लिए मल्टीमीटर को आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हमारा जो बजर वाला मोड है यानी कि जहाँ पर हम डायोड वगैरह या फिर कंटिन्यूटी चेक करते हैं वहाँ पर लगा लेना है। बाकी दोस्तों मल्टीमीटर की जो हमारा दो प्रोब होता है रेड कलर का और ब्लैक कलर का, उसको क्या करना है कि यहाँ पर हमारा जो एम सी पी सी बी में या फिर डी ओ बी में जो छोटे छोटे S M D L E D होता है उनका दोनों साइड में इसका प्लस माइनस होता है, तो यहाँ पर आपको लगाना है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए ये नहीं जल रहा है तो यहाँ पर हम इसको उल्टा कर लेंगे। हो सकता है इसका जो पॉजिटिव नेगेटिव हो वो हमारा उल्टा होगा, तो यहाँ पर मैंने उल्टा कर लिया हूँ फिर भी ये हमारा नहीं जला। तो इसका मतलब दोस्तों ये जो हमारा S M D L E D है ये हमारा ख़राब है। तो इसी प्रकार से मैंने दूसरा को चेक कर रहा हूँ तो ये भी दोस्तों हमारा यहाँ पर नहीं जल रहा है। तो अभी मैंने प्रोब को उल्टा कर लेता हूँ। तो इस प्रकार से आपको चेक करते जाना है। यहाँ पर देखिए ये हमारा थोड़ा बहुत ग्लो कर रहा है, आप लोग देख सकते हो। तो इसी तरीके से ये हमारा S M D L E D सही है और बाकी इसका ये वाला जो भाग है ये इसका नेगेटिव भाग है, क्योंकि यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर का यानी कि काला रंग का प्रोब को लगाया हूँ और बाकी ये वाला जो भाग है ये हमारा पॉजिटिव भाग है, यहाँ पर मैंने रेड कलर की प्रोब को लगाया हूँ। तो इसी तरीके से ये हमारा S M D L E D glow कर रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर हमारा S M D L E D सही है। बाकी इसी प्रकार से आप सारे S M D L E D को चेक कर सकते हो। यहाँ पर देखिए मैंने एक एक करके चेक करते जा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ये हमारा सारे ग्लो कर रहे हैं। तो दोस्तों ये अभी हमारा ग्लो नहीं कर रहा है, तो अभी मैंने यहाँ पर प्रोब को उल्टा कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर प्रोब को उल्टा करके लगा रहा हूँ और बाकी ये हमारा भी ग्लो करने लग चुका है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप सारे S M D L E D को चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर इसमें हम थोड़ा बहुत चेक कर लिए, अभी हम यहाँ पर इस एम सी पी सी बी में चेक करके दिखाते हैं। तो इसमें देखिए दोस्तों मैंने इस प्रकार से लगा रहा हूँ सबसे पहले, तो अभी हमारा ये नहीं जल रहा है, तो अभी मैंने प्रोब को उल्टा कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों फिर भी यहाँ पर हमारा ये जो छोटा सा S M D L E D है ये हमारा नहीं जल रहा है। तो इसमें लगाता हूँ, ये भी नहीं जल रहा है, उल्टा करके लगा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए उल्टा करके लगाया हूँ फिर भी ये हमारा नहीं जल रहा है। तो इसमें लगाते हैं, तो ये हमारा कोई भी S M D L E D नहीं जल रहा है। तो अभी मैंने यहाँ पर एक नाइन वोल्ट का बैटरी को ले रहा हूँ और इसको मैंने यहाँ पर लगा देता हूँ। तो आपको पता होगा कि नाइन वोल्ट की बैटरी से भी हम S M D L E D को चेक कर सकते हैं। शायद ये S M D L E D हमारा नाइन वोल्ट का होगा, इसलिए यहाँ पर नहीं जल रहा है मल्टीमीटर से। तो आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर नाइन वोल्ट की बैटरी से जलाया, तो ये जो हमारा S M D L E D है जो हमारा मल्टीमीटर से बिल्कुल भी नहीं चल रहा था, अभी यहाँ पर नाइन वोल्ट की बैटरी से जल चुका है। यहाँ पर देखिए ये नाइन वोल्ट की बैटरी के साथ मैंने इसका कनेक्टर को लगा लिया हूँ। रेड कलर की वायर इसका प्लस है और ब्लैक कलर की माइनस है। जैसे हमारा मल्टीमीटर की दो प्रोब था, प्लस और माइनस, रेड और ब्लैक, तो वैसे ही यहाँ पर बैटरी भी है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल साफ हो चुका है कि हमारा जो मल्टीमीटर से S M D L E D check होता है वो हमारा तीन वोल्ट का अगर S M D L E D होगा या फिर छः वोल्ट का S M D L E D होगा तो वो हमारा मल्टीमीटर उस S M D L E D को चेक करके दिखा देगा।
अगर हमारा S M D L E D nine volt का होगा तो हमारा वो जो मल्टीमीटर होता है वो उस S M D L E D को चेक करके नहीं बता पाएगा। जैसे कि ये वाला M C P C B में हमारा जितने भी सारे छोटे छोटे एस एम डी लाइट हैं ये हमारा नाइन वोल्ट का है, तो इसीलिए यहाँ पर मल्टीमीटर में वो हमारा जो S M D L E D है वो नहीं जला। तो अभी मैंने यहाँ पर जैसे ही नाइन वोल्ट की जो हमारा बैटरी है इसको लगाया, ये हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से जल रहा है। आप लोग देख सकते हो सारे S M D L E D यहाँ पर सही हैं। यहाँ पर देखिए सारे S M D L E D जल रहे हैं, यहाँ पर देख सकते हो। इसका मतलब दोस्तों हमारा ये S M D L E D ख़राब नहीं था, बल्कि ये जो S M D L E D का वोल्टेज था वो ज़्यादा था, जो कि हमारा मल्टीमीटर से वो जल नहीं पाया। यहाँ पर हमने नाइन वोल्ट का बैटरी लगा दिया और ये S M D L E D जलने लगा है। तो दोस्तों इससे ये साफ हो जाता है कि जितने भी सारे हमारा S M D L E D होते हैं वो बहुत सारे वोल्टेज का आता है। कोई कोई S M D L E D तीन वोल्ट का आता है, कोई कोई S M D L E D छः वोल्ट का आता है, कोई कोई S M D L E D nine volt का आता है। तो इसीलिए आपको सबसे पहले मल्टीमीटर से S M D L E D को चेक करना है। अगर वो तीन वोल्ट या फिर छः वोल्ट का होगा तो आसानी से जल जाएगा, अगर नहीं जलेगा तो आपको यहाँ पर इस प्रकार की नाइन वोल्ट की बैटरी का सहायता लेना है और इसके माध्यम से जला लेना है। तो इसी प्रकार से आप कोई भी S M D L E D को चेक कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देखिए, ये जो हमारा डी ओ बी में S M D L E D लगाया जाता है ये हमारा तीन वोल्ट का होता है। अगर मैंने यहाँ पर नाइन वोल्ट की सप्लाई दे दूंगा तो क्या होगा, हमारा जो अच्छा S M D L E D होगा, मान लीजिए कि यहाँ पर हमारा सभी S M D L E D अच्छे हैं, तो यहाँ पर मैंने नाइन वोल्ट बैटरी को लगा दूंगा तो वो जो हमारा सही S M D L E D होगा ना वो भी फ्यूज हो जाएगा, क्योंकि उसमें ज़्यादा वोल्टेज चला जाएगा। अगर मैंने मल्टीमीटर से चेक करूँगा तो यहाँ पर हमारा कोई भी S M D L E D ख़राब नहीं होगा, क्योंकि हमारा मल्टीमीटर से तीन वोल्ट ही निकलता है। तो यहाँ पर मैंने चेक करके दिखा देता हूँ, ये देखिए इस प्रकार से उल्टा हो गया शायद, मैंने यहाँ पर इसको सीधा कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा यहाँ पर जलने लगा है, आप लोग को दिखाई दे रहा होगा वीडियो में। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप ये जो हमारा डी ओ बी में ज़्यादातर हमारा जो S M D L E D होता है वो हमारा तीन वोल्ट या फिर छः वोल्ट का होता है, तो उसको आप लोग ये मल्टीमीटर से चेक करिए। ये अगर नाइन वोल्ट की बैटरी से चेक करेंगे तो वो S M D L E D हमारा ख़राब हो जाएगा। लेकिन दोस्तों ये जैसे मैंने यहाँ पर एक दिखा दिया, ये हमारा M C P C B में जितने भी सारे S M D L E D है ये हमारा नाइन वोल्ट का है, तो इसको हम ये नाइन वोल्ट की बैटरी से जलाएंगे। वैसे ही दोस्तों और एक M C P C B मेरे पास है, यहाँ पर देख सकते हो, तो इसको हम मल्टीमीटर से भी नहीं जला पाएंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख लीजिए मल्टीमीटर की दोनों प्रोब है, तो यहाँ पर मैंने लगा लेता हूँ। तो देखिए इस साइड से लगाया नहीं जल रहा है, अभी मैंने उल्टा करता हूँ तो यहाँ पर देखिए जल नहीं रहा है ना। तो अभी मैंने यहाँ पर बैटरी को लगा लेता हूँ, अभी हमारा जलने लगेगा। तो यहाँ पर शायद बैटरी का प्लस माइनस उल्टा हो गया, तो इसको बदल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा S M D L E D जल रहा है। तो इसका मतलब दोस्तों ये हमारा नाइन वोल्ट का होता है, तो इसीलिए नाइन वोल्ट की बैटरी से ही जल पाएगा। यहाँ पर Multimeter से तीन वोल्ट निकलता है, तो ये हमारा ये नाइन वोल्ट के S M D L E D को नहीं जला पाएगा। तो इसीलिए मैंने आपको जैसे बताया, सबसे पहले आपको Multimeter से चेक करना है जो भी S M D L E D हो जाए, उसके बाद ये नाइन वोल्ट की बैटरी से चेक करना है, ताकि वो S M D L E D अगर तीन वोल्ट का होगा तो हमारा S M D L E D fuse नहीं होगा। अगर सही S M D L E D होगा तो हमें Multimeter से पता चल जाएगा। अगर S M D L E D nine volt का होगा, जैसे कि यहाँ पर ये M C P C B में नाइन वोल्ट का S M D L E D है, तो सबसे पहले हमने Multimeter में चेक किए तो ये हमारा नहीं जला। तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा नाइन वोल्ट का बैटरी है इसको लगा देंगे, तो हमारा S M D L E D जल गया, यानी कि वो S M D L E D nine volt का है। तो इसी प्रकार से हम कोई भी S M D L E D का वोल्टेज को भी पता लगा सकते हैं कि वो S M D L E D कितना वोल्ट का है। अगर Multimeter से जल जाता है तो वो तीन वोल्ट का है, अगर बैटरी से जल जाता है तो वो नाइन वोल्ट का है। ये सीधा सा बात है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी प्रकार का ही वीडियो आपको हर रोज़ देखने को मिलेगा।